तो आध हम बनाने वाले हैं एक संडायल, संडायल उक वह चीज होती है जिसके तवारा हम संडायल के मदद से टााइम को मीजर करते हैं तो आध हम संडायल चेक करेंगे कि यह कितना एक्यूर्यट है और यह भी देखेंगे कि solar noon और local noon में कितना difference होता है तो guys इसके लिए जिस ingredients के जरूत पढ़ने वाली है पहले मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले guys आपको ये printable template चाहिए होंगे ये दो printable template ये आपको अपनी location के according प्रेंट कराने होंगे क्योंकि latitude recording change होते रहते हैं longitude से तो इसमें परक नहीं आता है लेकिन latitude recording change होते हैं आपको अगर latitude change होता है तो आपको अलग-अलग latitude के लिए अलग-अलग paper print कराने होंगे तो इसकी मदद से भी कर सकते हैं मैं आपको दोनों की मदद से करके दिखाऊंगा इसके लाभब आपको रवी कोल सेलो टेप्स केंची स्केल पैन और गत्ते की ज़रुवत पढ़ेगी गत्ता जीनोम बननाने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं कि अब सबसे पहले गाइज आपको यह जीनोम वाला प्रिंटेवल टेमडेट लेना होगा और इसको जो से आप यह त्रेंगल देख पा रहे हैं कैंची से इसको चारो तरफ से काट लेना होगा इसलिए शुरू करते हैं कि यह देखें गाइस मैंने ट्राइंगल काट लिया है अब आपको क्या करना है क्योंकि हम इस पेच को लगाएंगे तो इसी क्योर नहीं रह पाएगा तो इसी काट लेना है इसको इसके ऊपर रखेंगे और यह जुचा तरफ का गत्ता है है यह काट के इकाल देते हैं कि अगाइस मैंने उसी जीनूम के साइट का एक ट्राइंगल गत्ता काट यह जीनूम बोलते हैं और इसको हम अपने संडायल के उपर लगाएंगे शेड़ो के लिए चलिए मैं आपको बताता हूं संडायल को नाव साथ में कैसे अलाइन है तो शरी शरू करते हैं कर दो है के सब्सक्राइब कर दो एक फिक्स कर दिया अब इसके ऊपर यहां शेड़ो के लिए जीनूम लगाना वड़ेगा तो जीनूम लगाते हैं है तो इस यह हमार जीनूम है और इसको हम यह जो भीच में ठीकनेस दिखाए पड़ रही है आपको इसके बीच में ऐसे ल कि यह देखिए गाइस जीनोम यहां पर फिक्स हो चुका है कि यहां पर हम तुने जीनोम को सेलो टिप से थोड़ा और फिक्स कर देते हैं कि अब देख पा रहे हैं संडाल पूरी तरह से बन कर तियार हो चुका इस समय करीब 12 बज़ रहा है तो कोई शेड़ो नहीं हो और यह तरीवन सोलर नून का टाइम है मैं आपको दो तीन बज़े के करीब दिखाऊंगा कि यह किस तरह से पाइम को मीजर करता है